हेलो Coder Army, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल वीडियो होने वाला है जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं Tower of Hanoi प्रॉब्लम को। इस प्रॉब्लम की हेल्प से हमें पता चलेगा मैजिक ऑफ रिकर्सन, रिकर्सन का कैसा मैजिक होता है कि मैं इस प्रॉब्लम को रिकर्सन की हेल्प से इजीली सॉल्व कर पाऊंगा। अगर आपको यह प्रॉब्लम अच्छे से चमक जाती है तो समझ लो आपके जो रिकर्सन के कॉन्सेप्ट हैं अच्छे से चमक जाएंगे। अब इस कोड की खासियत यह है, इस प्रॉब्लम की खासियत यह है कि भैया बहुत बच्चों को इसका सॉल्यूशन पता होता है पर उन्हें पता नहीं होता यार ये एक्चुअल में काम कैसे कर रहा है। जी हां, ऐसा इस प्रॉब्लम के साथ बहुत ज्यादा होता है, इसलिए इसको कहते हैं मैजिक ऑफ रिकर्सन। तो सबसे पहले आज हम प्रॉब्लम को सबसे पहले जानेंगे, प्रॉब्लम क्या होती है, क्या कह रही है, क्या उसको सॉल्यूशन चाहिए, सब कुछ डिटेल में जानते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। सबसे पहले आपको तीन रॉड गिवन होंगी। कितनी? तीन रॉड, ठीक। उसमें एन डिस्क लगी होंगी। जैसे इस प्रॉब्लम में मेरी तीन डिस्क लगी है तो उसमें एन डिस्क हो सकती है। ये तीन भी हो सकती है, चार भी हो सकती है, पांच भी हो सकती है, छह भी हो सकती है, कितनी भी हो सकती है, पर रॉड हमेशा तीन ही होंगी। क्लियर? वो कह रहा है इन डिस्क को उठा के यहां ले जाओ, तो इसका नाम मैं बोलूंगा सोर्स, इसका नाम हेल्पर, इसका नाम डेस्टिनेशन। इन सबको उठा के यहां लेके चले जाओ, तो आप कैसे उनको लेके जा सकते हो? तो उसने उसमें कुछ कंडीशन लगा रखी है। क्या कंडीशन लगा रखी है उसको समझते हैं। वो कह रहा है एक बार में एक ही डिस्क को मूव कर सकता हूं। जी हां, एक बार में एक ही डिस्क को मूव कर सकता हूं, एक ही डिस्क को मूव कर सकता हूं। और जो वो डिस्क होगी वो टॉप वाली होगी, टॉप वाली होगी जिसको भी आप मूव करोगे। मतलब जैसे यहां पे एक दो तीन, तीन डिस्क दी है, तो सबसे पहले मैं इसी को मूव कर सकता हूं। ये नहीं कि मैंने इसको उठा के वहां रख दिया, नहीं, सबसे पहले टॉप वाली ही मूव होगी और एक बार में एक ही डिस्क। सेकंड कंडीशन क्या दी है कि भैया छोटी डिस्क के ऊपर बड़ी डिस्क को नहीं रख सकता, छोटी डिस्क के ऊपर बड़ी डिस्क को नहीं रख सकता। ये दो कंडीशन दी है, नहीं रख सकता। क्लियर है? हाँ जी भैया, ये नहीं कि ये छोटी वाली मैंने उठा के यहां रख दी उसके ऊपर ये वाली रख दी, बिल्कुल अलाउड नहीं है। छोटी के ऊपर बड़ी नहीं आ सकती, बड़े के ऊपर छोटे आ सकते हैं। जैसे सबसे बड़ी ये है, उससे छोटी ये है, उससे छोटी ये है। क्लियर है? हाँ जी, इनको उठा के यहां डेस्टिनेशन में रखना है। तो आप इसमें क्या प्रोसेस फॉलो करोगे, अब मिनिमम कितने स्टेप में आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं? क्लियर? हाँ जी, तो मुझे आउटपुट में जो भी मैं दूंगा उसको बताना पड़ेगा कि मैं इनको किस तरीके से मूव कर रहा हूं और ताकि मैं इनको मिनिमम टाइम में, मिनिमम स्टेप पे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाऊं। तो कैसे हम इसको कर पाएंगे, चलो समझते हैं।
अब मेरे पास ये तीन डिस्क दिए हैं यहाँ पे इस एग्जांपल के हिसाब से। सबसे पहला मुझे इसी को मूव करना पड़ेगा, तो मैंने बोला इसको ना यहां रख देता हूं, क्लियर? हाँ जी भैया, तो एक स्टेप हो गया। फिर मैंने बोला ये वाली है, ये वाली है, इसको इसको उठाया मैंने, यहां तो रख नहीं सकता है ना, क्योंकि ये छोटी के ऊपर बड़ी आ जाएगी, ये तो अलाउड नहीं है। इसको मैंने यहां रख दिया, क्लियर? हाँ जी भैया। अब क्या करूंगा, अभी तो किसी को मूव नहीं कर सकता, अब मैं इसको उठा के इसके ऊपर रख दूंगा, ओके, तीन स्टेप हो गए। अब इसको उठा के क्या यहां रखना था मुझे हेल्पर में? नहीं, इसको उठा के कहां रखना था? डेस्टिनेशन पे। तो मतलब मैंने अपने पहले कुछ स्टेप में कुछ गलतियां करी हैं। क्या गलती करी है कि भैया मैं पहले इसको उठा के यहां रख देता हूं पहले स्टेप में, ठीक, हाँ जी। फिर मैं इसको उठा के यहां रख देता हूं दूसरे स्टेप में। अब इसको उठा के यहां रख देता हूं तीसरे स्टेप में। अब मैं इस चौथे स्टेप में इसको उठा के यहां रख देता हूं, हाँ जी भैया। पांचवें स्टेप में इसको उठा के यहां डाल दिया, छठे स्टेप में इसको उठा के यहां डाल दिया, और लास्ट स्टेप में इसे उठा के इसके ऊपर रख दिया। तो सात स्टेप में मैंने इन सबको कहां मूव करा दिया, इधर मूव करवा दिया। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो अगर मैं आपको कुछ स्टेप पीछे लेके जाऊं, ठीक है, जब ये ऐसी दिख रही होगी तो इनिशियली ये दो यहां पे प्रेजेंट थे, इनिशियली ये दो यहां पे प्रेजेंट थे, ठीक। तो मैंने क्या करा, पहले जो भी ऊपर के मेरे हैं उनको कहां लेके चले जाओ, हेल्पर में, ताकि मैं इसको इजीली यहां पे मूव करा पाऊं। यही तो किया होगा, हाँ जी भैया यही किया ना, हाँ जी, कि मेरे ऊपर जितने भी थे सबको पहले हेल्पर में लेके चले जाओ, तभी मैं खुद को मूव करवा पाऊंगा। अब जो हेल्पर में रखे उनको कहां लेके चले जाओ, डेस्टिनेशन पे। तो उसको कैसे लेके जाऊंगा मैं, पहले इसको इधर, फिर इसको इधर, और फिर इसको इधर। हाँ जी भैया ऐसे ही किया होगा। और भैया ये सॉल्व कैसे होगा, ऐसे तो चल रहा है पता, कुछ ना कुछ हो रहा है, ठीक। तो एक काम करते हैं, एक और प्रॉब्लम के लिए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए अब यहां पे मेरे पास चार डिस्क प्रेजेंट है, ठीक, रॉड मेरे पास तीन है। मैं कैसे इनको सोर्स से उठा के डेस्टिनेशन पे लेके जा सकता हूं, उसको सोचने की कोशिश करते हैं। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो कैसे मैं इस प्रोसेस को फॉलो करूंगा वो देखने की कोशिश करते हैं। तो मैंने बोला यार पहले स्टेप में मैं इसको यहां ले जाता हूं, ठीक है, दूसरी में मैं इसको यहां ले जाता हूं, दो स्टेप हो गए। तीसरी में मैं इसको यहां ले जाता हूं, तीन स्टेप। चौथी में मैं इसको यहां ले जाता हूं, चार स्टेप, फिर पांच, फिर छह, छठा स्टेप है ना, और फिर मेरा सातवां स्टेप आ चुका है। तो सात स्टेप में ये यहां पे आ चुके हैं। कितने स्टेप हो गए? Seven step. क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। अब मुझे पता है इसकी सारी जो जो भी इसके ऊपर थे वो यहां जा, जा चुके हैं हेल्पर में। अब मैं इसको आठवें स्टेप में यहां लेके जा सकता हूं। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब मेरे पास ये तीन बचे, इनको उठा के कहां रखना है? इसके ऊपर रखना है। कैसे रख पाऊंगा बताइए, कैसे हम इसको सॉल्व कर सकते हैं?
अब आठ स्टेप मेरे हो चुके हैं अभी तक, है ना। अब नौवां स्टेप क्या फॉलो करते हैं, नौवें स्टेप में मैं इसको यहां ले गया, फिर दसवें में मैं इसको यहां ले आया। अब क्या यहां पे कुछ हो सकता है? हाँ जी, ग्यारहवें स्टेप में इसको यहां, बारहवें में इसको यहां, फिर तेरहवें स्टेप में मैं इसको यहां पे लेके आ गया, चौदहवें स्टेप में इसे यहां ले आया और फिफ्टीन वाले स्टेप में मैं इसको यहां उठा के ले आया। और इस तरीके से ये यहां मूव आउट हो चुकी है। अब अभी तक मैं जो स्ट्रेटेजी फॉलो कर रहा हूं, यहां पे मैं कुछ रैंडमली जो भी अपना दिमाग लगा पा रहा हूं। अब आप खुद सोचिए, अगर यहां पे मुझे पंद्रह बीस डिस्क दे दे, पंद्रह डिस्क दे दे, तो क्या मैं एफिशिएंटली मूव कर पाऊंगा उन्हें? फिर तो मुझे सोचना पड़ेगा ना। अभी तो मैं नॉर्मली कर रहा था, है ना, तो मैंने शिफ्ट कर दिए, लेकिन जब ये डिस्क ज्यादा होंगे तब मैं इनको कैसे सॉल्व करूंगा, पंद्रह डिस्क को ही कैसे करूंगा? तो इसके लिए मुझे कोई इसका एक लॉजिक क्रिएट करना पड़ेगा। जी हाँ, क्या क्रिएट करना पड़ेगा? लॉजिक क्रिएट करना पड़ेगा। वो कैसे हम कर सकते हैं? मैंने कहा बहुत आसान है। ठीक, क्या करना है, मैं अगर इसी प्रॉब्लम की बात करूं जो अभी मैंने ये बताई, तो मैंने बोला इसके लिए मैंने क्या करा, इस प्रॉब्लम को मैंने छोटी प्रॉब्लम में तोड़ा। ठीक है, मुझे पता है इतनी सारी डिस्क यहां पे रखी गई है, ठीक है, इनको उठा के मुझे यहां रखना है। क्लियर? हाँ जी भैया। अभी मैं बोल रहा हूं अगर यहां पे एन डिस्क है, जैसे यहां पे चार डिस्क है, तो मैं मुझे पता है पहले इन तीन डिस्क को उठा के यहां पे लेके जाना पड़ेगा, तभी मैं इसको यहां लेके जा, जा सकता हूं। ठीक, तो मान लो मैं किसी तरीके से किसी तरीके से इन तीनों को यहां पे लेके चला गया। अभी मैं वो मेथड डिस्कस नहीं कर रहा हूं। ठीक, हाँ जी भैया, ये यहां पे आ गए। ठीक, अब मैं इसको यहां डाल सकता हूं। हाँ जी भैया, अब जो ये तीन डिस्क है इनको मूव इसके ऊपर करा दो। कैसे कराऊंगा वो अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो मान लो इन तीनों को मैं यहां लेके आ जाता हूं, तो इस तरीके से मैं अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकता हूं। तो मैंने सिंपली क्या बोला यहां पे, अब इस प्रॉब्लम को कैसे हम करेंगे, ये मैंने तीन चार डायग्राम बनाए, ये चार डिस्क के लिए, ये तीन डिस्क के लिए, वो दो, ये एक। ठीक, हाँ जी भैया, तो मुझे इन चारों को उठा के यहां पे लेके जाना है। कहां पे? यहां से उठा के यहां लेके जाना है। तो मैंने आपको पहले स्टेप क्या बताया था कि भैया जो मेरे ऊपर के ये होंगे ना ये, और सॉरी जो मेरे ऊपर के तीन होंगे, इनको उठा के कहां लेके जाना पड़ेगा, यहां पे लेके जाना पड़ेगा, यहीं तो लेके जाना पड़ेगा, इन तीनों को उठा के यहां पे, ताकि मैं इसको मूव करा के डेस्टिनेशन पे ले पाऊं। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब अगर मेरे पास तीन है गिवन, इसे इन तीन को मैं कैसे मूव कराऊंगा, वो प्रोसेस क्या होगी वो मैं आपको बता रहा हूं। ठीक है, इन तीन को कहां लेके जाना है, इस बीच वाले में, इस वाले में, है ना। तो मैं इसको इसमें तोड़ दे रहा हूं कि अगर मेरे पास तीन डिस्क है और उनको अगर मुझे इस वाले में लेके जाना है तो मैं कैसे लेके जा सकता हूं। इन तीनों को यहीं तो शिफ्ट कराना है, इन तीन को यहीं शिफ्ट तो कराना था मुझे, हाँ, तो इन तीन को मैं यहां पे कैसे शिफ्ट करा सकता हूं। तो मैं बोल सकता हूं कि भैया जब तीन डिस्क है और उनको मुझे यहां शिफ्ट कराना है तो भैया जो बाकी के दो होंगे उनको दूसरे वाले में लेके चले जाओ। कहां लेके चले जाओ, इन दो को किसमें लेके चले जाओ, इस वाले में, ताकि मैं इस तीसरी वाले को यहां रख पाऊं। क्लियर है? क्लियर है? हाँ जी भैया। मैंने क्या बोला कि भाई मेरे पास कोई तरीका हो, ठीक, कि भाई अगर मुझे मूव कराना है तो पहले मेरे पास कोई स्टेप ऐसा हो कि इन दो को मैं यहां लेके चले चल पाऊं, फिर मैं इसको यहां रख सकता हूं और इन दो को उठा के मैं यहां ले आऊं। वो कैसे हो रहा है अभी हम देख रहे हैं, ठीक। पर अभी ये यहां पे है, यहां पे है, यहां पे है। तो जब मेरे पास तीन डिस्क प्रेजेंट है तो ऊपर की दो को कहां लेके जाना पड़ेगा? मेरा अल्टीमेट गोल क्या है, इन तीन को उठा के यहां, क्योंकि इन तीन को मुझे यहां लेके जाना था ना, तो मैं उसमें यही दिखा रहा हूं, इन तीन को यहां लेके जाना है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, इन ऊपर की दो वालों को इधर वाले में लेके जाना पड़ेगा, यही करना पड़ेगा ना। हाँ जी भैया, वो कैसे करूंगा कि भैया मेरे पास दो डिस्क है और उनको कहां लेके जाना है, इस वाले में लेके जाना है, यही तो करना था। हाँ जी भैया, इस वाले में, लास्ट वाले कैसे लेके जा सकता हूं बताइए, कैसे लेके जा सकता हूं? इन दो को कहां पे लेके जाना है, इस वाले पे। इन दो को कहां लेके जाना है, इस वाले पे। कैसे लेके जाऊंगा? तो इसमें भी सेम क्वेश्चन, अगर इन दो को मुझे यहां लेके जाना है तो इसका जो ऊपर वाला है ये वाला, इसको कहां लेके जाना पड़ेगा, इस वाले पे लेके जाना पड़ेगा, क्योंकि मुझे ओवरऑल इसको कहां शिफ्ट कराना है, यहां, है ना। तो भैया इस ऊपर वाले को कहां लेके जाना पड़ेगा, यहां पे लेके जाना पड़ेगा, तभी मैं उसको शिफ्ट करा सकता हूं। हाँ जी भैया, तो ऊपर वाले को यहां कैसे लेके जा सकता हूं, तो मैं इस एग्जाम्पल में आ गया कि भैया इसको यहां कैसे शिफ्ट करा सकते हैं। तो देख पा रहे हैं हम, मेरी पास बड़ी प्रॉब्लम है, इसको मैं छोटी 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 प्रॉब्लम में सॉल्व कर पा रहा हूं। तो देखो अब मेरे पास एक डिस्क है, इसको कहां से मूव कराना है, यहां पे। तो वो तो मेरे लिए सिंपल सा स्टेप है कि भैया आप इसको ऐसे लेके जा सकते हैं। अगर इसको मैं ऐसे लेके जा सकता हूं तो इसको भी मैं सिंपली मूव ऐसे करा सकता हूं। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। जैसे यहां पे ये आराम से एक स्टेप पे मूव हुआ, ये भी हो सकता है। क्लियर। अब इसके ऊपर के मूव हो चुके हैं, अब इसको उठा के मैं सीधा यहां रख सकता हूं। क्लियर। और इसको उठा के इसके ऊपर, तो जैसा प्रोसेस मैंने यहां पे फॉलो किया वही प्रोसेस इन दो के लिए भी फॉलो हो जाएगा। यहां पे मैंने क्या प्रोसेस फॉलो किया अगर मैं आपको बताऊं, यहीं पे थे पहले इनिशियली ये दो भी ये ऊपर के दो भी, तो वहां पे मैंने क्या किया, इसको उठा के उधर रख दिया, तो इसको उठा के इधर रख दिया, ठीक। उसके बाद मैंने इसको उठा के यहां रखा था, इसको उठा के यहां रखा था, इसको उठा के यहां रखा था, तो वही काम मैं यहां पे कर दिया। फिर इसको उठा के मैंने यहां रख दिया, वही काम मैं इसको उठा के यहां रख देता हूं। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब मुझे बता दें ये वाला जो है इसके अल्टीमेट डेस्टिनेशन क्या है, ये यहां पे मुझे शिफ्ट करना था सबको। क्लियर है ये? हाँ जी भैया क्लियर है, ये पॉइंट क्लियर है। अब मेरी प्रॉब्लम क्या बन गई कि इन दो को उठा के कहां रख दो, इसके ऊपर रख दो। कैसे रखूंगा कि भैया ये वाली डिस्क से इनको यहां ट्रांसफर करना है, तो मेरे लिए आसान है कि भैया इस प्रॉब्लम को फिर से छोटी प्रॉब्लम में तोड़ दो। अगर मेरे पास दो डिस्क है उनको यहां शिफ्ट करना है, कैसे मैं शिफ्ट कर सकता हूं, तो उसके लिए भी सेम कहानी कि पहले मुझे इनको कहां शिफ्ट करना है, इसमें शिफ्ट करना है। तो इसके लिए क्या बोलेगा, जो मेरी टॉप वाला है उसको कहां शिफ्ट करना पड़ेगा, इसमें, तभी तो मैं मूव हो पाऊंगा। हाँ जी भैया, तो वो कैसे प्रॉब्लम सॉल्व होगी, अगर ये आपका यहां पे प्रेजेंट है सबसे छोटा वाला, और उसको कहां लेके जाना है, यहां से यहां, तो इसको बोल सकता हूं, इसको डायरेक्ट हम यहां लेके जा सकते हैं। तो वही मैं यहां पे बोल सकता हूं, इसको डायरेक्ट हम यहां लेके जा सकते हैं, उसके बाद इसको यहां मूव कर दिया और ये एक वाले को इसके ऊपर मूव कर दिया। सेम कहानी जो मैंने फॉलो करी, सबसे छोटे वाले को इधर ले आओ, फिर इसको इसके ऊपर ले आओ और इसको इधर लेके आ जाओ। क्लियर है? हाँ जी। तो जैसे मैंने ये तीन को यहां शिफ्ट किया, इनिशियली ये तीनों यहां पे थे ना, यहां पे, यहां पे और यहां पे, ये तीन है ना, तो इन तीनों को भी मैं इसी प्रोसेस के साथ कर सकता हूं, कर सकता नहीं कर सकता? हाँ जी भैया, क्योंकि इन तीन को मुझे कहां लेके जाना था, इसमें लेके जाना था, तो वो प्रोसेस मैं यहां से फॉलो कर सकता हूं इजीली। क्लियर है? हाँ जी भैया। तो मैंने इसमें क्या प्रोसेस फॉलो करी थी, सबसे पहले मैंने क्या करा था कि भैया इसको मैं यहां लेके जा रहा हूं, तो यहां पे भी मैं इसको यहां पे लेके जा रहा हूं। क्लियर? हाँ जी भैया। उसके बाद मैं इसको यहां लेके गया, तो इसको मैं यहां लेके गया, सेम प्रोसेस फॉलो हो रही है, ठीक है। उसके बाद मैं इसको इसके ऊपर लेके गया, मैं इसको इसके ऊपर लेके गया, ठीक, हाँ जी भैया। उसके बाद मैंने इसको उठाया यहां डाल दिया, मैंने इसको उठाया यहां डाल दिया। क्लियर? हाँ जी भैया। उसके बाद मैंने इस, इसको यहां लेके आ रहा था ना, हाँ जी भैया, तो इसको मैं यहां लेके आ रहा था, फिर इसको मैं इसके ऊपर ले आ रहा था, इसको मैं इसके ऊपर ले आ रहा था। तो उसके बाद लास्ट में भैया इस वाली को इसके, ओ सॉरी, इस, इस वाली को इसके ऊपर और इस वाली को इसके ऊपर। देखो कैसे सॉल्व हुआ। तो मेरे पास प्रॉब्लम क्या थी कि ऊपर के तीन को मैं यहां कैसे मूव करा सकता हूं, तो मैंने सिर्फ तीन डिस्क पढ़ी उनके लिए सीखा कि उन तीन को मैं यहां कैसे शिफ्ट करा सकता हूं। तो मैंने कहा अगर मेरे पास कोई तरीका हो कि ऊपर के दो को मैं यहां कैसे शिफ्ट करा सकता हूं, तो मैं उसमें आया कि ऊपर के दो को यहां कैसे शिफ्ट करा सकता हूं। अब ऊपर के दो को यहां कैसे शिफ्ट करा सकता हूं कि जो मेरे ऊपर की एक है उसको यहां मिडिल में कैसे ला सकता हूं, वो प्रॉब्लम मैंने सॉल्व करी। तो भैया मैं क्या कर दिया, प्रॉब्लम को तोड़ता गया, तोड़ता गया, तोड़ता गया, अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर दिया। अब मेरे पास ये आ चुका है, ठीक। अब मुझे क्या करना पड़ेगा इस प्रॉब्लम में भैया, बस अब सिंपली इसको उठा के यहां रख दो। क्लियर है? हाँ जी। अब फिर से वही प्रॉब्लम हो गई कि मेरे पास तीन डिस्क है जो इस मिडिल वाले में प्रेजेंट है। कहां पे प्रेजेंट है? मिडिल वाले में। उन्हें उठा के कहां रख दो, इधर रख दो। कैसे रखूंगा इन तीन को इधर? जैसे मैं इन तीन को इधर रख सकता हूं, इन तीन को इधर कैसे रख सकता हूं बताइए? इन तीन को कहां लेके जाना है, इसको हटा देता हूं। इन तीन को इधर कैसे लेके जा सकता हूं? मेरा अल्टीमेट गोल ये है कि भैया मेरे ऊपर के दो कहां होने चाहिए, इस वाले में। क्लियर है? हाँ जी भैया। तो अगर मुझे अपने ऊपर के दो को कहां लेके जाना है, अगर इस प्रॉब्लम की मैं बात करूं, इसी प्रॉब्लम को मैंने ऐसा तोड़ा, इस, इनको यहां लेके जाना है, कैसे जा सकता हूं कि भैया जो टॉप वाला होगा इसको दूसरी साइड, ये इन दो का इधर कैसे लेके जाऊंगा, पहले इसको हटाना पड़ेगा ना, फिर ये यहां जा पाएगा। हाँ जी, तो भैया मेरा गोल क्या हो जाएगा, यहां पे जो ये था ठीक है, ये एक डिस्क, इसको उठा के कहां लेके जाना है बताइए? इसको मैं कह रहा हूं छोटी वाली को इधर लेके जाना पड़ेगा, तो कैसे लेके जाऊंगा इसको? ऐसे सिंपली एक स्टेप में लेके जा सकता हूं। तो जैसे मैंने इसको मूव किया इधर एक स्टेप में, वैसे ही एक स्टेप में इसको भी मूव कर दूंगा। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब इसको पकड़ा है, इसको कहां लेके जाना है? इधर, बस, और इसको इसके ऊपर। जो प्रोसेस मैंने वहां पे फॉलो करी वही प्रोसेस मैं यहां पे फॉलो कर सकता हूं। मैंने क्या करा, उधर मैंने क्या करा था, सबसे पहले उसको इधर मूव किया, इसको इधर मूव किया और फिर इसके ऊपर मूव कर दिया। क्लियर है? हाँ जी। अब मैं इसको यहां मूव करवा सकता हूं। क्लियर है? अब इन दो डिस्क को मैं वहां कैसे लेके जाऊंगा, कहां पे? यहां पे। तो सिंपल है, एक स्टेप, दो स्टेप और तीन स्टेप, और सॉरी तीन स्टेप, इस तरीके से, इस तरीके से तीन को मैंने यहां से यहां शिफ्ट करा था। इनिशियली तीन यहां पे देना, इनको ऐसे करके मैंने शिफ्ट किया। इसमें जो प्रोसेस मैंने यहां पे फॉलो करी थी वही प्रोसेस मैं ऊपर भी फॉलो करूंगा। तो इस तरीके से हमारी जो प्रॉब्लम है हमारे लिए सिंपल सी बन गई। इसमें मैंने कैसे इसको रिजॉल्व किया था बताइए एक बार। सबसे पहले मैंने इस छोटी वाली को यहां डाला, ठीक है, इसको यहां डाला, फिर इसको मैं इधर लेके गया, इसको मैं इधर लेके गया, जो अभी मैंने फॉलो किया था स्टेप। फिर तीसरा स्टेप, इसको मैं यहां लेके गया था, इसको मैं यहां लेके चला गया। फिर तो अगले में मैं इसको यहां, जैसे मैं यहां पे लेके गया था, हाँ जी भैया, फिर मैं इसको यहां पे लेके आया था, देखो सेम प्रोसेस दोनों फॉलो कर रही है। फिर मैं इसको कहां लेके गया, इसके ऊपर, हाँ जी भैया, इसको भी इसके ऊपर, और लास्ट स्टेप में इसको इसके ऊपर, और लास्ट स्टेप में इसको इसके ऊपर। इस तरीके से मैंने प्रॉब्लम को रिजॉल्व किया है। I hope आपको ये चीज क्लियर हो चुकी होगी कि कैसे मैं इस शिफ्टिंग को करा रहा हूं। प्रॉब्लम को छोटी छोटी प्रॉब्लम में तोड़ते जाओ, मैथ विजुअलाइज करने का टाइम है। एक बार अगर मैं इसी प्रॉब्लम की बात करूं भाई, एक बार एक काम करते हैं, इन सबको यहां पे ले आता हूं। तो भाई मेरे पास क्या है, यहां पे अभी कितनी डिस्क दी है, चार। मान लो यहां पे पांच दी होती तो उसको मैं कैसे सॉल्व करता? अगर यहां पे पांच दी होती तो पांच के लिए मैं क्या करता, इसको मान लेते हैं पांचवी, ठीक है, छोटी सी। अब मान लीजिए मेरे पास n इक्वल टू फाइव, पांच डिस्क दे रखी है, ठीक, इनको मुझे मूव कराना है सोर्स से कहां, डेस्टिनेशन में। कैसे मैं इसको करवा सकता हूं, और फिर इसका हम कोड पार्ट भी लिखेंगे। अब देखो सबसे पहला टास्क मेरा क्या होता है, मैंने बोला था ना कि भैया अगर n डिस्क दी है तो भैया जो उसके पहले के n माइनस वन होते हैं, यहां पे पांच दिए हैं तो भैया इन चार डिस्क को उठा के कहां रख दो, हेल्पर के, के ऊपर रख दो। तो इन्हें मूव कहां से कराना, सोर्स से हेल्पर में। तो मेरी प्रॉब्लम चेंज हो गई ना यहाँ पे कि भाई अगर मेरे पास चार डिस्क दी गई हैं और उन्हें अगर मुझे एक रॉड से दूसरी रॉड पे ट्रांसफर करना है तो मैं कर सकता हूं। हाँ जी भैया, तो वही लॉजिक मैं यहाँ पे यूज करने वाला हूं जो मैंने प्रीवियस में किया, ठीक। हाँ जी, तो मान लो मैंने कुछ तरीके से इन चारों को यहां शिफ्ट कर दिया, कहां पे, यहां पे।
जो हमने अभी पीछे देखा कि अगर मेरे पास चार डिस्क दी है, उन्हें एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन में शिफ्ट करना है, वो मैं कर सकता हूं इस वाले की हेल्प से। कर सकता हूं ना इस वाले की हेल्प से? हाँ जी भैया कर सकते हैं। ठीक, तो मान लो वो मैंने कर दिया। उसके बाद मैं क्या करता था कि भैया ये जो है इसको कहां लेके चले जाओ, डेस्टिनेशन पे। ठीक, हाँ जी भैया। अब यहां पे क्या हो जाएगा कि भैया अब ये जो चार बचे हैं उनको उठा के यहां रख दो। तो मुझे पता है कि भैया अगर मेरे पास चार डिस्क गिवन है तो उनको मैं एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पे कैसे लेके जा सकता हूं, जो मैंने अभी आपको यहां पे सॉल्व करके दिखाया था कि चार को मैं कैसे सॉल्व कर सकता हूं। क्लियर है? तो मान लो इन चार को उठा के मैं यहां लेके चला गया, जो हमने पिछला लॉजिक यूज करा था। ठीक, हाँ जी। तो यहां पे मैंने तीन स्टेप फॉलो किए हैं सिंपली। ठीक, तो पहले जितने भी मेरे ऊपर के हैं एन माइनस वन, उनको हेल्पर में लेके जाओ, मुझे डेस्टिनेशन पे। अब जो हेल्पर में रखे उन्हें मेरे ऊपर ले आओ। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब इसको मैं कोड में कैसे कन्वर्ट करूंगा वो अब मैं आपको बताता हूं। क्लियर? हाँ जी भैया, क्योंकि मुझे n इक्वल टू फोर के लिए पता है कैसे सॉल्व करना है, n इक्वल टू फोर के लिए पता है कि n इक्वल टू थ्री के लिए कैसे सॉल्व करना है। तो इसको करते हैं, इसको थोड़ा इधर को मूव करवाता हूं। ठीक, तो यहां पे मैं लिखना शुरू करता हूं Tower of Hanoi. ठीक है, फंक्शन का नाम, इंटीजर n कितनी डिस्क है, ठीक, इंटीजर सोर्स, सोर्स क्या है, तो यहां पे मैं सोर्स की वैल्यू वन, टू और थ्री दे देता हूं। ये मेरी पहली रॉड है, ये मेरी दूसरी रॉड है, ये मेरी तीसरी रॉड है। ठीक है, हाँ जी भैया। इंटीजर हेल्प और इंटीजर डेस्टिनेशन। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। अब यहां पे मेरा पहला टास्क क्या रहता है, अगर मैं आपसे पूछूं, पहला टास्क क्या करता है कि भैया जो ऊपर की एन माइनस वन है इनको उठा के कहां लेके चले जाओ, हेल्पर के ऊपर लेके चले जाओ। ये कोड क्या करने वाला है कि भैया जो आपके एन डिस्क है उनको सोर्स से डेस्टिनेशन लेके चले जाओ। तो मेरा पहला टास्क कि एन माइनस वन को सोर्स से कहां मूव करा दो, हेल्पर में। तो मैं वही यहां पे लिखने वाला हूं कि एन माइनस वन डिस्क को सोर्स से कहां लेके चले जाओ, हेल्पर में। ठीक है, हाँ जी, यहां लेके मुझे जाना है। क्लियर? हाँ जी भैया। और वहां पे जो मिडिल वाले का काम करेगा वो करेगा डेस्टिनेशन। क्लियर है ये? हाँ जी भैया, कि इनको सोर्स से कहां लेके चले जाओ, हेल्पर में। जो ये चार बचे इनको कहां लेके चले जाओ, हेल्पर में। सोर्स से हेल्पर में उनको लेके चले जाओ। क्लियर है? हाँ जी भैया। उसके बाद मान लो मैं उनको लेके चला गया, ठीक, हाँ जी भैया, ये ऐसे करके चले गए इसके ऊपर, क्योंकि मुझे पता है n इक्वल टू फोर के लिए मैं इसको कैसे सॉल्व कर सकता हूं, जो हमने पीछे देखा। उसके बाद मेरा अगला टास्क क्या होता है कि भैया ये जो सोर्स बनाएगा इसको कहां लिख दो, डेस्टिनेशन में। तो सी आउट लिख सकता हूं कि move disk n from कहां से? सोर्स से डेस्टिनेशन, ऐसे करके लिख सकता नहीं लिख सकता, क्लियर है ये? हाँ जी। तो ये बोलेगा move disk N five from source one two three, clear है? हाँ जी भैया। तो मान लो मैंने इसको यहां से यहां मूव करवा दिया है यहां पे। अब उसके बाद मेरा टास्क क्या होता है कि अब इन चार को यहां मूव करवाना है, कहां से? हेल्पर से उनका कहां लेके चले जाओ, डेस्टिनेशन पे लेके चले जाओ। तो मेरे पास पता है कि अगर मेरे पास चार डिस्क दी गई है तो उनको मैं एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन में कैसे लेके जा सकता हूं। तो वही फंक्शन मैं फिर से कॉल कर रहा हूं, T O H N minus one disk को कहां से लेके जाना है, हेल्पर से कहां लेके जाना है, डेस्टिनेशन पे, हेल्पर से डेस्टिनेशन पे। ये लीजिए। अब वहां पे मिडिल का काम कौन करेगा, सोर्स जो बचा है। क्लियर है ये? हाँ जी भैया, ये पॉइंट मुझे क्लियर है, ठीक। हाँ जी, तो अब मैं इनको यहां से यहां लेके जा सकता हूं। अब इसकी बेस कंडीशन क्या होगी, बेस कंडीशन क्या होगी, कहीं तो जाके रुकेगा, कहां पे रुकेगा, क्योंकि यहां पे एन की वैल्यू बार बार डिक्रीज हो रही है। कि किसकी वैल्यू डिक्रीज हो रही है, एन माइनस वन, पहले एन था, फिर एन माइनस वन, फिर एन माइनस टू, कहीं पे जाके तो मुझे रुकना पड़ेगा ना, जब मेरे पास सिर्फ एक डिस्क बचेगी, ठीक। और जब मेरे पास एक ही डिस्क बचती है, एक ही डिस्क, कि if n equal to equal to one, मुझे पता है यहां पे आके मुझे रुक जाना है, तो मैं सिंपली बोल सकता हूं यहाँ पे जब एक डिस्क होती है, मान लो यहाँ पे एक ही डिस्क है, तो ये इसको मान लो मुझे यहां से यहां ट्रांसफर करना है, तो मैं सिंपल सा उसको ट्रांसफर करवा सकता हूं। तो वही मैं यहां पे करने वाला हूं कि सी आउट मूव डिस्क, कहां से, disk N from source to destination. बस, आई होप आपको इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होगी इस स्टेटमेंट पे, ठीक है। हाँ जी भैया, नहीं है कोई दिक्कत। और यहां से उसके बाद रिटर्न हो जाइए, सिंपल सा रिटर्न, इस तरीके से। क्लियर है ये, किस तरीके से हमने कोड में कन्वर्ट किया। हाँ जी भैया, तो अब ये सब कुछ कहां मूव हो जाएंगे, उसके ऊपर मूव हो जाएंगे ऐसे, और ये सब यहां पे ट्रांसफर हो चुके हैं सक्सेसफुली। क्लियर है या नहीं है? हाँ जी भैया। तो यहां पे हमने सिर्फ तीन स्टेप पे सॉल्यूशन निकाला कि जो मेरे ऊपर रखी गई है उनको पहले सोर्स से हेल्पर में लेके जाओ, फिर मुझे सोर्स से डेस्टिनेशन लेके चले जाओ, और जब जो हेल्पर में बचे उनको मेरे ऊपर रख दो, इस तरीके से। अब उस प्रोसेस को मैंने कैसे फॉलो किया, क्योंकि मुझे पता है अगर n इक्वल टू फाइव है तो भैया चार के लिए पहले मुझे सॉल्व करना पड़ेगा। चार के लिए कैसे सॉल्व करना है हमने यहाँ पे देख लिया था, ठीक, फिर चार वाला भी सेम कहानी बोलेगा कि पहले मेरे ऊपर वालों को सॉल्व करो, किसको, मेरे ऊपर वालों को लेके जाओ। तो अपने ऊपर वालों को कैसे करेगा, मुझे पता है मैं तीन वालों को सॉल्व कर सकता हूं। तीन वाला भी बोलेगा कि भैया मेरे पहले दो वालों को सॉल्व करो, फिर दो पे आया, दो वाला बोलेगा एक वाले को सॉल्व करो, अब एक बचा, यहां पे आके तो मुझे रुकना पड़ेगा, अब इस वाले को मैं इजीली मूव करवा सकता हूं, यहीं से मैं रिटर्न होना स्टार्ट हो जाता हूं। सिंपल सा जो हमने यहाँ पे प्रोसेस फॉलो किया था, क्लियर है? हाँ जी भैया। तो हर कोई क्या बोलता है कि फ्यूचर वाले पे डिपेंड रहो, मैं तो हो जाऊंगा मूव, पहले मेरे से पहले वालों को मूव करवा दो। मैं बता देता हूं कि मुझे पता है कि मुझे यहां से यहां जाना है, लेकिन उससे पहले यहां जगह खाली होनी चाहिए, तो सबको हेल्पर में रख दो। इस तरीके से स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हुई है। आई होप आपको क्लियर होगा। क्लियर है तो लिख दो भैया चमक गया है। हाँ भैया चमक गया है। अब इसको एक बार विजुअलाइज करके देखते हैं n इक्वल टू थ्री के लिए कि कैसे ये कोड काम करेगा। ठीक, हाँ जी भैया, n इक्वल टू थ्री के लिए इसको विजुअलाइज करके देखते हैं। इसको मिटा देता हूं। अब हम इसको n इक्वल टू थ्री के लिए एग्जीक्यूट करके देखते हैं। मैंने डायग्राम ड्रॉ कर दिए हैं। ठीक, अब n इक्वल टू थ्री में ये कैसे काम करेगा उसको मैं समझने की कोशिश करते हैं। अब अगर मैं यहां पे आऊं तो मैं क्या करूंगा भैया, इनिशियली n इक्वल टू मेरा क्या है, थ्री है। ठीक, इसको मैं स्टेटमेंट वन बोल देता हूं, दूसरे को टू थ्री फोर, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ, चार स्टेटमेंट मुझे दी गई है। तो ये चारों क्या होंगी, एग्जीक्यूट होंगी। पहली स्टेटमेंट चेक करी, क्या three equal to equal to one होता है, नहीं। सेकंड पे आया, सेकंड स्टेटमेंट क्या कह रही है कि भैया n माइनस वन डिस्क को कहां से कहां ले जाओ, हेल्प में ले जाओ, सोर्स से हेल्प में, कि इनको उठा के कहां रख दो, यहां से यहां, कैसे होगा वो? तो वो उसने एक फंक्शन कॉल लगाया है, वो फंक्शन कॉल ये हो गया कि अब n की वैल्यू मेरी क्या हो गई, टू हो गई। ठीक है, हाँ जी भैया, n माइनस वन की वैल्यू किसमें चल जाएगी, इस n के अंदर चल जाएगी जो टू हो जाएगी। ठीक, ये जो सोर्स यहां पे दे रखा है, इस सोर्स की वैल्यू इस सोर्स के अंदर, इस डेस्टिनेशन की वैल्यू क्या है यहां पे थ्री, वो किसके अंदर चल जाएगी, हेल्प के अंदर। और लास्ट में मैंने क्या भेजा, हेल्प, हेल्प की वैल्यू क्या है टू, तो किसके अंदर चल जाएगी, डेस्टिनेशन के अंदर। इस तरीके से क्लियर है। आप इसको डायरेक्ट भी लिख सकते हैं कि मैंने देखा सोर्स, सोर्स की वैल्यू वन, फिर मैंने देखा डेस्टिनेशन, डेस्टिनेशन की वैल्यू थ्री, फिर हेल्प, हेल्प की वैल्यू टू। तो इन तीनों को मैं ऐसे करके कॉपी कर सकता हूं, तीनों की वैल्यू, ये इसकी वैल्यू है one three two, one three two. Clear है? हाँ जी भैया, ऐसे करके कॉपी कर सकता हूं। अब मैं यहां पे आया, ठीक, ये भी सेम काम करेगा। जब मैं यहां पे आया, इसने चेक करा वन टू थ्री फोर, ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होगी क्योंकि two equal to equal to one नहीं होता। नीचे आया सेकंड वाले पे, वो क्या कहेगा कि भैया जो आपका क्या है वन, ये वाली, इसको कहां लेके चले जाओ, हेल्प वाले में लेके चले जाओ, क्योंकि इन दोनों को मुझे कहां लेके जाना है, डेस्टिनेशन में लेके जाना है। देखो यहां पे वैल्यू थोड़ी एक्सचेंज हो रही है, ये ऐसे नहीं है सोर्स हेल्प डेस्टिनेशन, यहां पे ये थोड़ा चेंज हो रखा है, ठीक है, क्योंकि रॉड नंबर अब चेंज हो रखे हैं, ठीक। अब n इक्वल टू टू है, उसके लिए मैं क्या देखूंगा, क्या two equal to equal to one होता है? नहीं, तो पहली स्टेटमेंट नहीं चलेगी। दूसरी में आया, दूसरी क्या कहती है, सबसे पहले मुझे क्या पता है ना, मुझे इन दोनों को कहां लेके जाना है, डेस्टिनेशन में लेके जाना है। कैसे लेके जाऊंगा, मुझे पता है जो मुझसे ऊपर वाले हैं उनको पहले हेल्पर के ऊपर लेके जाओ, यही करना पड़ेगा। वही स्टेटमेंट मैं उससे बुलवा रहा हूं, ठीक है। वो क्या कह रहा है कि भैया जो मुझसे ऊपर है एक, ठीक है, उनको सोर्स से कहां लेके चले जाओ, हेल्पर के ऊपर लेके चले जाओ, जो मुझसे ऊपर है। क्लियर है? हाँ जी, इसको लेके कहां चले जाओ, हेल्पर के ऊपर लेके चले जाओ, ठीक। अब इसने कैसे लेके जाएगा, उसने कॉल लगाया n इक्वल टू वन के लिए, ठीक है। यहां पे जो सोर्स की वैल्यू है, सोर्स की वैल्यू है इसके अंदर आ जाएगी, फिर डेस्टिनेशन की जो भी वैल्यू है वो यहां पे आ जाएगी, और जो हेल्पर की वैल्यू है वो यहां पे आ जाएगी। क्लियर है? हाँ जी भैया, क्योंकि सोर्स हेल्प डेस्टिनेशन, तो सोर्स की वैल्यू सोर्स में, डेस्टिनेशन की वैल्यू हेल्प पे, हेल्प की वैल्यू डेस्टिनेशन पे। अब मैं n इक्वल टू वन पे आ चुका हूं, ये स्टेटमेंट भी एग्जीक्यूट, ये भी। अब मैं n इक्वल टू वन पे हूं, ठीक। n इक्वल टू वन क्या बोलेगा बताइए, क्या बोलेगा? कंडीशन चेक करेगा वन टू थ्री फोर वाली। हाँ जी भैया, उसने कहा वन इक्वल टू इक्वल टू क्या होता है, वन होता है। तो वो क्या कह रहा है, सी आउट मूव डिस्क, कहां से, move disk one from source, source क्या है मेरा वन टू थ्री। क्लियर है? हाँ जी भैया, कि वन से लेके थ्री पे उसको क्या कर दो, मूव कर दो। तो मैंने उसको मूव करवा दिया ऐसे करके। क्लियर है? हाँ जी भैया, तो यहां पे प्रिंट हो जाएगा कि मूव डिस्क, क्या था नाम, एन की वैल्यू वन फ्रॉम कहां से, सोर्स क्या था मेरा वन से कहां थ्री। क्लियर है? हाँ जी भैया, तो डिस्क वन को कहां से मूव कर दो, वन से थ्री वाली रॉड पे, ठीक है। हाँ जी, तो ये जो स्टेटमेंट है ना, इसने यही कहा है कि वन से लेके से कहां मूव कर दो, थ्री वाले पे, थ्री वाले पे। यहां पे भी बात करूं कि डिस्क वन को कहां से मूव कर दो, वन से थ्री वाले पे, ऐसे ये हो रहा है, ठीक है। मैं तीनों को आपको एक साथ करके दिखा रहा हूं, ठीक। वो ऐसे करके इसको विजुअलाइज कर रहा है कि भैया आपको इसको यहां मूव करवाना है। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब मेरा क्या होगा भैया, ये तीनों एक साथ क्यों है, क्योंकि तीनों एक ही है, ठीक, क्योंकि ये फंक्शन कॉल लगाया जा रहा है, ठीक है। मैं आपको दिखा रहा हूं कि n इक्वल टू थ्री में किस तरीके से स्टेप फॉलो हुए होंगे। क्लियर? हाँ जी भैया, n इक्वल टू टू में वो कैसे फॉलो हुए होंगे। अब जैसे ही उसने अपना काम किया, यहां से वो क्या हो गया, रिटर्न हो गया। क्या हो गया, रिटर्न हो गया। रिटर्न हो गया, वो क्या आ गया, यहीं वापस आ गया। जब उसने थर्ड स्टेटमेंट देखी, थर्ड स्टेटमेंट क्या कह रही है कि C out move disk N from source to destination, ठीक। तो वो क्या प्रिंट कराएगा कि मूव डिस्क एन की वैल्यू क्या है यहां पे, जब वो यहां पे आएगा एन की वैल्यू टू, फ्रॉम सोर्स, सोर्स की वैल्यू क्या है वन।
कहां लेके जाना उसे, डेस्टिनेशन पे। डेस्टिनेशन की वैल्यू है टू, वन से लेके उसे टू पे लेके चले जाओ, ठीक। तो वो वही यहां पे करने वाला है कि भैया इसको उठा के कहां लेके चले जाओ, टू वाले पे लेके चले जाओ। क्लियर। सेम यहां पे भी होगा कि भैया जो ये सेकंड डिस्क है इसको कहां लेके चले जाओ, कहां लेके चले जाओ, टू वाले पे लेके चले जाओ। ये देखो सबको मैं पैरेलल में आपको करके दिखा रहा हूं। क्लियर। हाँ जी भैया, जब ये यहां पे चले गए उसके बाद वो क्या कह रहा है कि भैया अब जो n minus one बचा है, मेरे तीन स्टेटमेंट हो गई, अब चौथी का नंबर है कि जो n minus one है जो हेल्प के अंदर प्रेजेंट है उसको कहां लेके जाओ, डेस्टिनेशन वाले पे लेके जाओ। इसको कहां लेके जाओ, डेस्टिनेशन के ऊपर लेके जाओ। इसको कहां लेके जाओ, इसके ऊपर। कैसे लेके जाऊंगा, फंक्शन कॉल लगाया, फंक्शन कॉल लगाया, ठीक है। तो फंक्शन कॉल जब लगेगा तो ये, अरे यार फंक्शन कॉल लगाया, अब इसने फंक्शन कॉल लगाया तो यहां पे ये क्या करेगा, n इक्वल टू वन के लिए कॉल करेगा, ठीक है। हाँ जी भैया, help source destination, help source destination, help की वैल्यू क्या है, थ्री है, सोर्स की वैल्यू क्या है, वन है, डेस्टिनेशन की वैल्यू क्या है, यही था नहीं था, हाँ जी भैया यही था। अब यहां पे कहां वैल्यू कहां प्रेजेंट रही होगी, ये वाला, ये वाला यहां पे प्रेजेंट है, सोर्स के ऊपर प्रेजेंट है, ठीक है। वो यही तो कह रहा था कि भैया इसको कहां लेके जाना है, थ्री से आप इसे कहां लेके जाना है, टू वाले पे लेके जाना है। कैसे लेके जाऊंगा मैं, n इक्वल टू वन है, यहाँ पे चार स्टेटमेंट होगी, वन टू थ्री फोर। पहली स्टेटमेंट देखी मैंने, देखा यहाँ पे क्या लिखा है, n equal to equal to one. जैसे one equal to equal to one देखा उसने, स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करा देगा कि मूव डिस्क वन फ्रॉम, कहां से कहां से कहां लेके जाना है बताइए, कहां से कहां लेके जाना है, सोर्स से डेस्टिनेशन, थ्री से टू। क्लियर है? हाँ जी भैया। तो अब ये जो है मेरा, ये यहां से यहां चला जाएगा। यहां पे अगर मैं बात करूं इस वाले की, तो ये भी क्या करेगा, इसको यहां से उठा के यहां रख देगा। क्लियर है? हाँ जी, कि move disk one from rod from three to two, three to two. इसमें भी सेम स्टोरी फॉलो होगी कि move disk one from three to two. देखो इस तरीके से बिल्कुल तीनों स्टेटमेंट एक साथ चल रही है। क्लियर है? ये मैंने तुमको प्रोसेस दिखा दिया, चमक रहा है? हाँ जी भैया। अब मैं जब यहां पे आ गया उसके बाद अगला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा। अगला वाला क्या कहेगा, अगला वाला क्या कहेगा बताइए, जब नेक्स्ट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा। देखो ये इसी की प्रोसेस है, ठीक है, ये कुछ अलग करके नहीं दिखाया मैंने, सिर्फ अलग करके उन्हें तोड़ा तोड़ दिया ताकि वो विजुअलाइज हो पाए। ऑपरेशन इसी के ऊपर चल रहा है, ठीक है। हाँ जी भैया। अब जब मैं यहां पे आ गया तो उसने कहा था अब यहां से रिटर्न हो जाओ, वापस यहीं आ जाओ, ठीक है। जब मैं वापस यहीं आ गया तो फोर्थ स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो चुकी है, तो मैं यहां दोबारा वापस आ गया। जब मैं यहां पे वापस आ गया तो इसका काम क्या है बताइए, इसका क्या काम होगा? थर्ड स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करना। थर्ड स्टेटमेंट क्या कह रही है कि सी आउट मूव डिस्क।
कौन सी वाली, एन, एन का नाम क्या है, three, from source to destination, one से उसे कहां लेके चले जाओ, डेस्टिनेशन पे, मैं लेके चला गया। क्लियर है? हाँ जी भैया। तीसरी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट। अब मैं चौथी की बात, बात करता हूं। चौथी वाली स्टेटमेंट सेम कहानी फिर से दोहराएगी। क्या बोलेगी कि हेल्प से उन्हें कहां लेके चले जाओ, डेस्टिनेशन पे, जो ये दो रखे नहीं यहां लेके चले जाओ। कैसे लेके जाऊंगा, कैसे लेके जाऊंगा ये चौथी वाली स्टेटमेंट को बताइए। फंक्शन कॉल लगाया उसने, हाँ जी भैया फंक्शन कॉल लगाया उसने, उसमें क्या भेजा है, हेल्प, हेल्प, सोर्स और डेस्टिनेशन। तो इसका हेल्प, इसकी वैल्यू यहां पे आएगी, ठीक है। फिर मैंने सोर्स भेजा, सोर्स की वैल्यू इसके अंदर आएगी, और फिर जो डेस्टिनेशन है, डेस्टिनेशन की वैल्यू इसी के ऊपर आ जाएगी। तो डेस्टिनेशन की वैल्यू यहां पे भी थ्री थी। क्लियर है? हाँ जी भैया। तो ये जो मेरी ये प्रेजेंट है, ये इसके ऊपर प्रेजेंट है, सोर्स के ऊपर, ठीक है। सोर्स से इन्हें कहां लेके जाना है, डेस्टिनेशन के ऊपर लेके जाना है। कैसे लेके जाऊंगा, फिर से सेम स्टोरी, मैं n इक्वल टू टू के लिए फिर से दोहराऊंगा। n इक्वल टू टू के लिए फिर से फंक्शन कॉल लगाए। n इक्वल टू टू के लिए ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर सकता हूं कि सोर्स से उन्हें डेस्टिनेशन पे लेके जाना है, बताइए कैसे कर सकते हैं। सिंपल है, पहले मैं वहां पे गया, क्या two equal to equal to one है? नहीं, वो यहां पे आया, उसने देखा सबसे पहले मुझे क्या करना है कि भैया n माइनस वन, कि भैया इस ऊपर वाले को कहां लेके जाओ, सोर्स से हेल्पर में, इसको यहां लेके जाओ। कैसे लेके जाऊंगा, वो इसके लिए फंक्शन कॉल लगाएगा। इसके लिए, इसके लिए कैसे लगाएगा, उसने यहां पे source destination help, source destination help, तो सोर्स डेस्टिनेशन हेल्प की वैल्यू यहां चली जाएगी। सोर्स की वैल्यू टू है, डेस्टिनेशन की वैल्यू थ्री है, हेल्प की वैल्यू वन है। क्लियर है? हाँ जी भैया। मैं यहां पे आ गया n equal to one, n equal to one क्या करेगा कि one equal to equal to one है, ठीक। यहां पे पहली स्टेटमेंट दूसरी स्टेटमेंट चल चुकी है, यहां पे n equal to equal to one है, तो इसने यहां पे ये कंडीशन को लगाने आ गया। अब यहां पे क्या करेगा, मुझे पता सोर्स में ये वैल्यू रखी गई है, ठीक है। वो क्या कह रहा है कि भैया मूव डिस्क, मूव डिस्क वन, क्या किस, किसको मूव कराने की बात कर रहा है, n equal to one from कहां से, सोर्स से। सोर्स की वैल्यू क्या है, टू से वन पे, टू टू वन, ठीक। हाँ जी भैया, तो मैं इसको टू से वन पे मूव करवा रहा हूं, टू से डेस्टिनेशन पे मूव करवा रहा हूं इस तरीके से, ठीक है। यहां पे भी मैं यहां पे आया तो वो क्या कह रहा है कि move disk one from two to one, ठीक। हाँ जी भैया, तो वही यहां पे कह रहा है कि मूव डिस्क इसको यहां पे लेके आ जाओ। क्लियर है? हाँ जी भैया, स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो गई। हाँ जी भैया, ये यहां से रिटर्न हो जाएगा, इसका रिटर्न हो गया यहां जाएगा। अब ये थर्ड स्टेटमेंट अपनी एग्जीक्यूट कराएगा। थर्ड स्टेटमेंट क्या कह रही है कि मूव डिस्क, इसको थोड़ा छोटा करते हैं, ज्यादा छोटा भी नहीं, हाँ इतना सही है। ये अगला स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि मूव डिस्क।
कौन सा वाला, टू, एन की वैल्यू टू है, फ्रॉम कहां से कहां कह रहा हूं, सोर्स से डेस्टिनेशन, सोर्स से destination, from two to three, इस तरीके से। तो टू से उसे कहां मूव कराना है, थर्ड वाले में मूव करवाना है। तो ये लीजिए, तो उठाया, यहां मूव हो गया, ठीक है। इसका भी बोलो टू से कहां मूव कराना है, थर्ड वाले में, लीजिए, क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। उसके बाद लास्ट, इस लास्ट तीन तो हो चुके हैं, अब मैं चौथी वाले को एग्जीक्यूट करूंगा। चौथा वाला क्या कह रहा है स्टेटमेंट इसी में कि भैया जो यहां पे हेल्पर के ऊपर रखा गया उसको कहां मूव करना है, डेस्टिनेशन पे। हेल्पर वाले को डेस्टिनेशन पे मूव करके दिखा दो। कैसे दिखाऊंगा, फंक्शन कॉल लगाया n इक्वल टू वन के लिए। जब n इक्वल टू वन के लिए फंक्शन कॉल लगाया तो यहां पे क्या जाएगा, यहां पे क्या जाएगा बताइए, helper source destination, helper source destination, ठीक है, helper source destination, helper source destination, clear है? हाँ जी भैया, ये वैल्यू पास हो रही थी ना इसमें सोर्स हेल्प डेस्टिनेशन में, इस तरीके से चली गई। ये कहां पे प्रेजेंट होगा, सोर्स के ऊपर प्रेजेंट होगा, ठीक। हाँ जी भैया, अब अब क्या होगा, यहां पे क्या होगा अगला, जब मैं यहां पे आया, ये यहां पे चेक करेगा one equal to equal to one है, फिर से वो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करा देगा कि मूव डिस्क वन फ्रॉम कहां से कहां तक, सोर्स से डेस्टिनेशन, वन टू थ्री। सेम काम, देखो सेम काम हर जगह हो रहा है, ठीक। हाँ जी भैया, वन से थ्री पे, वन से थ्री पे, वन से, क्लियर है? हाँ जी भैया। तो ये यहां से रिटर्न होके यहां वापस आया, इसकी स्टेटमेंट खत्म हो चुकी है, ये यहां वापस आया, इसकी भी सारी स्टेटमेंट खत्म हो चुकी है, मैं कोड से बाहर आ गया। और इस तरीके से एक दो तीन चार पांच छह सात, सातों प्रिंट हो गए। आई होप आपको ये क्लियर होगा कि ये कैसे काम कर रहे थे। चमका या नहीं चमका, ये वाला पार्ट चमका नहीं चमका, क्या इसमें कुछ कंफ्यूजन है आपको, सोर्स हेल्प डेस्टिनेशन कैसे काम कर रहे हैं? देखो Dry Run करोगे खुद से बैठ के आपको और बेटर वे में समझ आएगा। मैंने आपको ये अच्छे से चमका दिया है कि ये जो मेरे ये डिस्क है ये किस तरीके से मूव आउट कर रही है एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन पे, कैसे करके मेरे आउटपुट जनरेट हो रहे हैं। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब अगर मैं बात करूं कि भैया इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होने वाली है, आप डायरेक्ट कैलकुलेट कर सकते हैं कितने स्टेप लग रहे थे इसको सॉल्व करने के लिए, बताइए। जब मेरे पास एन की वैल्यू थ्री है तो मेरे, मेरे पास सेवन स्टेप मुझे लग रहे हैं, ठीक। कोई रिलेशन है इनके ऊपर, कोई रिलेशन है? यही तो रिलेशन है। जब एन इक्वल टू फोर था मेरा, ठीक है, तो मुझे टोटल पंद्रह स्टेप लग रहे थे।
ठीक, हाँ जी, कितने स्टेप? पंद्रह स्टेप। तो भैया इसका भी टू की पावर फोर माइनस वन, तो मैं बोल सकता हूं इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी टू की पावर एन माइनस वन, मतलब ऑर्डर ऑफ टू की पावर एन टाइम कॉम्प्लेक्सिटी। बोल सकता नहीं बोल सकता? हाँ जी भैया बोल सकते हैं। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी हो सकती है? स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी हो सकती है बताइए, क्या आप कैलकुलेट कर सकते हैं खुद से? ऑर्डर ऑफ एन होगी या कुछ और होगी Tower of Hanoi में? क्योंकि जो आपका रिकर्सन कॉल हो रहे हैं वो आपका स्पेस तो लेने वाले हैं। तो एक बात देख लेते हैं, देखो फंक्शन कैसे कॉल हो रहा है उसको भी हम देख लेते हैं। मेरे पास इनिशियली ऐसा रहा होगा, हाँ जी भैया, एन के लिए, ठीक है। ये एन वाला क्या करता था कि एन माइनस वन के लिए सॉल्व करो, ठीक है, और फिर प्रिंट कराता था, हाँ जी भैया, और फिर एन माइनस वन वालों को कहीं भेज दो, यही तो हो रहा था। हाँ जी भैया, यहाँ पे क्या हो रहा था, एन माइनस वन सोर्स से कहीं ना कहीं ना कहीं भेज दो, ठीक है, हाँ जी। तो ये भी यही करता था कि मेरे से ऊपर वालों को पहले दूसरी जगह भेज दो, फिर आपको प्रिंट कराता था और फिर ये ऐसे करता था एन माइनस टू। तो ये घटते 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 कहां तक पहुंच सकता है, वन तक पहुंच सकता है। एक बार में जो इसकी मैक्सिमम हाइट होगी वही इसी के अंदर जाएगी। हाँ जी भैया, इसकी हाइट कितनी होने वाली, n, n minus one, n minus sorry n, n minus one, n minus two, n minus three up to one, ठीक है। तो ऑर्डर ऑफ एन बोल सकता हूं स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, क्योंकि ये रिकर्सन के अंदर घुसेंगे, स्टैक के अंदर घुसेंगे। तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी आपकी इसके लिए? क्लियर है ये? हाँ जी भैया, ये पॉइंटर्स क्लियर है, इसको हमने कैसे सॉल्व किया? हाँ जी भैया, आपको कुछ नहीं करना है, मूव करवाना है। क्या करवाना है? मूव करवाना है। क्लियर? हाँ जी भैया, आप टाइम कॉम्प्लेक्सिटी यहां से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। और अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा कि पंद्रह स्टेप कैसे निकल रहे हैं, तो देखो इसको निकालने का ना बहुत आसान तरीका है, बहुत ही आसान तरीका। मैं क्या कर रहा था, ये पंद्रह स्टेप कैसे निकले होंगे, इनिशियली ये यहां पे रहे होंगे कहीं किसी सोर्स पे, हाँ जी भैया, ठीक, हाँ जी भैया। पहला टास्क मेरा क्या रहा होगा कि भैया इन तीनों को मूव करा के यहां पे लेके चले जाओ, ठीक है, हाँ जी भैया। तो इनको तीनों को मूव कराने में कितना लगेगा मुझे टाइम, इन तीन को यहां पे लेके जाने में बताइए कितना टाइम लगेगा? ये, ये और ये, सात स्टेप लगेंगे, क्योंकि तीन के लिए मुझे पता है मेरा आंसर सात आता है, तीन के लिए मेरा आंसर क्या आता है, सेवन आता है, ठीक है, तो सात स्टेप लगेंगे। हाँ जी भैया, अब आठवां स्टेप, इसको यहां से यहां ले जाओ, प्लस वन, ठीक, अब इन तीनों को यहां लेके चले जाओ, सात स्टेप और लगेंगे, खत्म। तो देखो आंसर आ गया सात एक प्लस सात पंद्रह, ऐसे करके रिलेशन निकला है। एन इक्वल टू फाइव के लिए क्या हो जाएगा, सेम कहानी कि पहले चारों को मूव कराओ, चार को मूव कराने के लिए कितना टाइम लगेगा, पंद्रह स्टेप, फिर एक स्टेप उसको खुद को मूव कराने के लिए, फिर पंद्रह स्टेप जो बाकी बचे हैं उनको मूव कराने के लिए। इस तरीके से टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हमने कैलकुलेट करी है। आई होप आपको ये चमक गया होगा कैसी चीजें चल रही हैं, कैसे मैंने इस कोड को लिखा है कि भैया क्या कैसे मूव करना है, किस लिए मूव करना है। मैंने आपको इसको Dry Run करके भी अच्छे से दिखा दिया है। तो चलो चलते हैं इसके इंप्लीमेंटेशन पार्ट पे।
चलो Tower of Hanoi प्रॉब्लम को सॉल्व करना हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे प्रॉब्लम मुझे दी गई है, आउटपुट को मुझे ऐसे करके जनरेट करना है कि मूव डिस्क वन फ्रॉम, अच्छा रॉड भी मुझे डालना पड़ेगा कि रॉड वन टू रॉड टू, ठीक, और टोटल ऐसे कितने स्टेप लगेंगे वो भी मुझे आउटपुट में देना है। तो इसको तो मैं डायरेक्ट कैलकुलेट कर सकता हूं कि टू की पावर टू माइनस वन, ठीक है, जैसे यहाँ पे सेवन आएगा, टू की पावर थ्री माइनस वन, ये तो मैं डायरेक्ट निकाल सकता हूँ। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। अब इसमें क्या कह रहा है, इसने फ्रॉम यहां से मुझे यहां पे डालना है और ये ऑक्सिलरी वाला मेरा रॉड हो गया। क्लियर? हाँ जी। अब यहाँ पे जो ये फंक्शन है इसका नाम भी टी ओ एच ही है, तो भैया मुझे अपने फंक्शन का नाम थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, टी ओ एच कैलकुलेटर, ठीक है। हाँ जी भैया, यहाँ पे मैं किसको पास करूंगा, एन को पास करूंगा, फ्रॉम को पास करूंगा, मैं बीच में ऑक्सिलरी वाले को पास करूंगा और टू वाले को पास करूंगा। क्लियर? हाँ जी। अब हम अपने वाले में आ जाते हैं कि void Tower of Hanoi calculator, integer n, integer source, integer helper और इंटीजर डेस्टिनेशन, जो मैं ले रहा था। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब मैं यहां पे आ जाता हूं। यहां पे सबसे पहले मेरा काम क्या होता है कि भैया जो मेरे ऊपर n माइनस वन डिस्क रखी है उन्हें पहले मूव करवा दो। तो T O H N minus one कहां से, सोर्स से कहां लेके जाना उन्हें बताइए, सोर्स से मैं उन्हें कहां लेके जाता हूं, हेल्पर में, तो हेल्पर यहां पे भेज दिया और डेस्टिनेशन बीच में, यही तो करता हूं। हाँ जी भैया यही करते हैं। उसके बाद जब मैंने ये कर लिया उसके बाद मुझे सिंपली प्रिंट करा देना कि सी आउट, यहां पे जो ये लिखा है उसके हिसाब से मैं कराऊंगा कि move disk n from rod, ये सोर्स ये destination, source to destination, destination rod, और ये मैं लिख दूंगा इसे डेस्टिनेशन, इस तरीके से। क्लियर है? हाँ जी भैया। यहाँ पे एंडल भी लगा दूंगा ताकि नेक्स्ट लाइन में प्रिंट हो। जब मैंने ये कर लिया उसके बाद मुझे क्या करना है, अब अगले वाले को कॉल लगाना है, ठीक है। तो फिर से वही, इसको मैंने यहाँ कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पेस्ट कर लेता हूँ। अब मेरे हेल्पर के ऊपर आ चुके हैं वो, हाँ जी, उनको मुझे कहाँ भेजना है, डेस्टिनेशन के ऊपर। तो यहाँ पे सोर्स हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, डेस्टिनेशन हो जाएगा, इस तरीके से। आई होप आपको ये क्लियर होगा कि हेल्पर से उन्हें कहाँ लेके जाना है, डेस्टिनेशन पे। पहले मैं उन्हें कहाँ लेके गया था, सोर्स से हेल्पर पे लेके गया था जो एन माइनस वन थे। मुझे पता हुआ अब हेल्पर के ऊपर प्रेजेंट है, उन्हें अब हेल्पर से डेस्टिनेशन के ऊपर लेके जाना है। इस तरीके से मैंने इसको रिजॉल्व किया। अब बेस कंडीशन हो जाएगी, जैसे ही मेरा n equal to equal to one हो जाएगा, मुझे सिंपली क्या प्रिंट कराना है, ये मैं यहाँ पे लिख देता हूं कि C out move disk n from rod, इसको थोड़ा स्पेस दे देते हैं, to rod destination endl. Clear है? हाँ जी भैया ये क्लियर है। और यहां से मैं उसके बाद क्या हो जाऊंगा, रिटर्न हो जाऊंगा।
अब इसमें आ जाते हैं, इसको आंसर चाहिए, इसको क्या चाहिए, आंसर। तो मैं इसको आंसर डायरेक्टली रिटर्न करवा देता हूं। रिटर्न आप पावर फंक्शन यूज कर सकते हो, उसमें मैं कैलकुलेट कर सकता हूं टू कॉमा एन माइनस वन को रिटर्न कर दो, बस। इसे कंपाइल एंड रन करते हैं और हमारा आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। सबमिट करता हूं और हमारा आंसर बिल्कुल करेक्ट आया है। आई होप आपको ये कोड समझ आया होगा। अब मैं आपसे एक चीज चाहता हूं कि आप इसको एक बार फॉर लूप की हेल्प से सॉल्व करने की कोशिश करें। किसकी हेल्प से? फॉर लूप की हेल्प से। क्या आप इसको सॉल्व कर सकते हैं? अब जब आप इसकी हेल्प से सॉल्व करेंगे तो आपको बहुत टाइम लगेगा, ठीक। ये देखो इतना बड़ा सॉल्यूशन मैंने करा था, यहाँ पे मैंने स्टैक का यूज किया था, देख रहे हो स्टैक का कुछ यूज हो रखा है, ठीक। अगर मैं यहाँ पे भी अगर आपको करके दिखाऊं तो यहाँ पे मैंने क्या यूज किया है, स्टैक, और ये तो मैंने किससे किया, नॉर्मल मेथड से। यहाँ पे मैंने स्टैक की हेल्प से इसको सॉल्व किया था। के लिए जय हिंद, जय भारत।